हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संध्या, स्वागत है आपका Shail ki Rasoi में। आज हम बनाने वाले हैं फ्रेंड्स एक नई रेसिपी। वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा, आई होप आपको ज़रूर पसंद आएगा। और अगर आज की रेसिपी पसंद आए फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, साथ में बेल आइकन को ही प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी मिले। तो चलिए फिर बनाना स्टार्ट करते हैं। आज हम बना रहे हैं फ्रेंड्स गोभी के पराठे। गोभी के पराठे ठंड में बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में, और अभी इस सीज़न में गोभी भी बहुत ज़्यादा मिलते हैं, तो आप एक बार ज़रूर बना कर देखिएगा। तो गोभी के पराठे तो आप कई बार बनाए होंगे, लेकिन आप एक बार मेरे तरीके से बना कर देखिएगा फ्रेंड्स, शायद आपको ज़रूर पसंद आएगा। तो चलिए फिर फटाफट स्टार्ट करते हैं, देखते हैं गोभी के पराठे बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। इसे आप टिफ़िन में भी ले जा सकते हैं, सफ़र में जा रहे हैं तो भी आप ले जा सकते हैं। तो यहाँ मैंने लिया है फ्रेंड्स दो फूल गोभी, तो आपको जितना बनाना होगा आप उतना ही लीजिएगा। तो ये देखिए मैंने छोटे साइज़ के दो फूल गोभी लिए हुए हैं, एकदम ताज़े हैं। तो मार्केट से जैसे आप ताज़े फूल गोभी ले आएँ, फिर आप उसका Paratha बनाएं। तो सबसे पहले क्या करेंगे हम कि इसके जो डंठल हैं इसे पूरा हम निकाल देंगे अच्छे से। तो चलिए पूरा दोनों गोभी का जो डंठल है इसे अच्छे से निकाल देते हैं। इसके बाद इसके एक एक फूल हम निकाल लेंगे। तो एक का मैंने निकाल लिया, दूसरे का भी निकाल लेंगे इस तरह से। अब एक एक फूल हम इसे हाथ से तोड़ के निकाल लेंगे। जो ना बने उसे चाकू से कट कर लीजिएगा। तो ज़्यादा बड़ा बड़ा नहीं, छोटा छोटा हमें निकालना है ताकि अंदर में जो भी कीड़े रहें या गंदगी रहे तो वो निकल जाए। यहाँ मैंने गर्म पानी लिया है फ्रेंड्स। तो फूल गोभी की अगर आप सब्ज़ी बना रहे हैं या पराठे बना बना रहे हैं या जो भी कुछ भी बना रहे हैं तो आप गर्म पानी में ज़रूर एक बार धोइएगा। गर्म पानी में फूल गोभी को धोने से क्या होता है कि कीड़े वगैरह निकल जाते हैं। तो ऐसे हमें इतने बड़े बड़े फूल इसके तोड़ के गर्म पानी में डाल देना है। तो गर्म पानी में दो तीन मिनट इसे हम डाल के छोड़ देंगे। आप चाहें तो हल्का सा नमक भी डाल सकते हैं। तो ऐसे हम गर्म पानी में अच्छे से धो लेंगे। इसके बाद इसे हम पानी से निकाल लेंगे गोभी को। अब इसे मैं निकाल लेती हूँ इस तरह से। इसके बाद गोभी को हम घीस लेंगे अच्छे से। तो आपके पास जो भी घिसने वाला हो आप उसमें घिस सकते हैं। तो ये थोड़ा कम है तो मैं अदरक घिसने वाला जो होता है मैं उसी में फटाफट से इसे घिस लेती हूँ। तो चलिए पहले हम गोभी को घिस के इसके बाद में कंप्लीट कर लेंगे, इसके बाद बाकी की तैयारी करेंगे। तो इस तरह से फटाफट हमें घिस लेना है। बहुत जल्दी आसानी से ये घिस जाता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता।
आप इसे मॉर्निंग के जल्दबाजी में भी बना सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप सोचेंगे कि ये जल्दी नहीं बन पाएगा, तो ये Paratha बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाता है फ्रेंड्स। तो ये देखिए, एक एक फूल को हम इस तरह से घिसते जाएंगे और जो डंठल थोड़ा सा मतलब आपको लगे कि एकदम हार्ड है तो उसे छोड़ दीजिएगा, उसे मत घिसिएगा। तो आखिरी का जो डंठल बचेगा उसे हम निकालते जाएंगे। तो इसी तरह से हमें पूरा घिस लेना है। तो ये देखिए, पूरा मैंने घिस लिया। अब इसमें हम क्या करेंगे, नमक मिक्स कर लेंगे। तो एक चम्मच इसमें नमक डाल देंगे, नमक को अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो नमक डाल दिया मैंने, एक चम्मच डाला है। इसे अच्छे से इस तरह से मिक्स कर दिया। तो जब भी आप गोभी के पराठे बनाएं तो सबसे पहले आप गोभी घिसिएगा और गोभी घिस के उसमें नमक मिला के इसको रख दीजिएगा। इससे क्या होगा कि गोभी को जितना पानी छोड़ना होगा, गोभी से जितना पानी निकलना होगा वो पूरा निकल जाएगा। तो जब हम इसकी फिलिंग करेंगे तो फिर Paratha जो है वो फटेगी नहीं। तो ये देखिए, उसे मैंने ढक के एक साइड रख दिया। यहाँ मैंने लिया है एक कटोरी बेसन, ये बेसन है जो मैंने अभी डाला, और मैंने यहाँ आधा किलो आटा लिया हुआ है। तो आपको जितना बनाना होगा उतना लीजिएगा। तो जितना भी आटा आपको लेना होगा ले लीजिएगा और एक कटोरी उसमें बेसन मिक्स कर लीजिएगा। दो चम्मच तेल डाल दिया, ये रिफाइन तेल है, और अच्छे से तेल को हम मिक्स कर देंगे। तो चलिए अच्छे से इसमें तेल को मिक्स कर देंगे। हल्का सा नमक डाल देंगे, आधी चम्मच के करीब। तो इसमें मैंने बेसन डाला, दो चम्मच तेल डाला और आधी चम्मच इसमें मैंने नमक डाला है। अब इधर हम गोभी को देख लेंगे, क्योंकि गोभी से जो जूस निकलेगा, जो रस निकलेगा, उसे भी हम आटा गूँथने में इस्तेमाल कर लेंगे। तो एक सूती कपड़ा लेंगे और उसके ऊपर हम इस तरह से गोभी को रख देंगे पूरा, और उसके बाद अच्छे से इसे हम निचोड़ देंगे ताकि पूरा पानी निकल जाए। तो आप देखेंगे कि इसे हम नमक मिला के रखे थे, इसकी वजह से पूरा पानी अच्छे से निकल जाएगा। तो इस तरीके से आप बनाएंगे तो आपका Paratha जो है बिल्कुल नहीं फटेगा और एकदम अच्छे से बन जाएगा। तो ऐसे चारों तरफ से पकड़ के और ऐसे हम हाथ से दबा देंगे तो आप देखेंगे कि इससे पूरा पानी जो है वो बाहर निकल जाएगा। तो ये देखिए, पूरा पानी निकल रहा है गोभी का। तो इस पानी को हम फेंकेंगे नहीं, इसे आटा गूँथने में इस्तेमाल कर लेंगे। तो ऐसे हाथ से दबा दबा के हमें निकाल लेना है। तो अच्छे से दबाइएगा तो आराम से निकल जाता है। तो ये पूरा पानी गोभी का निकल गया फ्रेंड्स, ये देखिए। अब चलिए हम आटा गूँथ लेंगे। तो इस पानी को भी हम आटा गूँथने में यूज़ कर लेंगे। तो इससे क्या होता है, इस ट्रिक से आप बनाएंगे तो पूरा पानी जो है गोभी का पहले निकल जाएगा, फिर बनाते समय ये गीला गीला सा नहीं होगा। अब इसे मैं कपड़े से ऐसे निकाल देती हूँ, ये देखिए।
ये हमारा गोभी जो है एकदम ड्राई सा, सूखा सूखा सा एकदम अच्छे से निकल गया। तो इस तरह से आपको पहले गोभी को अच्छे से नमक मिला के मिक्स करके रख लेना है। उसके बाद कपड़े में लपेट के अच्छे से इसका पानी निकाल देना है। अब चलिए इसमें हम मसाले वगैरह मिला लेंगे और एक तरफ हम आटा गूँथ लेंगे। तो दोनों काम हम फटाफट कर लेंगे। इसके बाद में फिर Paratha बनाना शुरू करेंगे। तो इसमें आधी चम्मच मैंने हल्दी पाउडर डाला, थोड़ी थोड़ी मसाला हमें डालनी है, आधी चम्मच धनिया पाउडर डाला। मसाले भी हम मतलब एकदम बेसिक मसाले डालेंगे, अलग से इसमें कोई मसाला हमें नहीं डालना है। गरम मसाला ज़रा सा डाला, तीनों मैंने आधी आधी चम्मच डाला है और लाल मिर्च डाला आधी चम्मच और मिक्स कर लेंगे इसे अच्छे से। ये देखिए, इसमें हमें अब नमक नहीं मिलानी है क्योंकि हम नमक इसमें मिला चुके हैं, तो इसमें अब हमें नमक नहीं मिलानी है, हाथ से मिला देंगे। अब ये एकदम ड्राई सा रहेगा, एकदम गीला गीला सा नहीं रहेगा। जब आप भरेंगे इसे, फिलिंग करेंगे आटे में तो बहुत अच्छे से इसकी फिलिंग हो जाती है। तो ये देखिए मिक्स हो गया, एक साइड रख दिया मैंने। अब चलिए आटा गूँथ लेते हैं फटाफट। तो ये जो गोभी का पानी निकला है इसे भी इसमें डाल देंगे और बाकी हम पानी जो सादा पानी है उससे हमें आटा गूँथ लेना है। तो बेसन को, तेल को मैंने नमक को अच्छे से मिक्स कर दिया। अब आटा फटाफट गूँथ लेंगे। तो आटे आटे को फ्रेंड्स सख्त मत गूँथिएगा, एकदम रोटी के लिए जैसा नरम आटा लगाते हैं बिल्कुल आपको ऐसे ही आटा लगाना है, क्योंकि अगर आप सख्त आटा गूँथेंगे तो जब आप फिलिंग करेंगे और उसके बाद आप पराठे को बेलेंगे तो जैसे आप टाइट हाथ से बेलेंगे तो फिलिंग जो है बाहर आ जाएगी, फट जाएगी। ये देखिए एकदम नरम आटा हमें गूँथना है। इससे क्या होगा कि आप हल्के हाथों से बेलेंगे तो Paratha जो है वो फटेगा नहीं। तो आटा भी हमारा गूँथ के तैयार हो गया। इधर मैंने कटोरी में तेल ले लिया है। अब हम लोई निकाल लेंगे। तो जितना बड़ा आपको Paratha बनाना है उतना बड़ा आप लोई ले लीजिएगा। तो ये देखिए मैंने मीडियम आकार का लिया हुआ है। तो इस तरह से पहले हम लोई में बीच में दोनों उंगली लगा के इस तरह से एकदम कटोरी जैसे बना लेंगे। तो ये देखिए इसके बाद बीच में हम डाल देंगे गोभी को और ऐसे हाथों से दबाते हुए चारों तरफ से हम आटे को ऐसे उठाते हुए सेंटर में लाएंगे और फिर हम इसे लाक कर देंगे। ये देखिए ऐसे हमें पूरा ज्वाइंट करके ऐसे लाक कर देना है। अब इसे हाथों से हम चपटा कर लेंगे और सूखा आटा लगा के हमें फटाफट इसे बेल लेना है। इधर मैंने गैस ऑन करके तवा चढ़ा दिया है ताकि तवा जो है गर्म होता रहे। फ्लेम मैंने कम रखा हुआ है। तो सूखा आटा लगा के अब इसे चलिए बेल लेते हैं। तो हल्के हाथों से बेलना है क्योंकि हमने आटा जो है एकदम नरम मुलायम अच्छे से लगाया हुआ है, तो आपको एकदम टाइट हाथों से दबा के नहीं बेलना है। हल्के हाथों से बेलिए तो अच्छे पतले पतले पराठे बनकर तैयार हो जाते हैं। तो ये देखिए मैं हल्के हाथों से बेल रही हूँ।
अब आप इसे किसी भी तरह से बेलेंगे तो आपका जो फिलिंग किया हुआ गोभी है वो बाहर बिल्कुल नहीं आएगा, क्योंकि गोभी में अगर पानी रहता है तो तुरंत वो आटे को, आटे के बाहर आ जाता है। तो इसीलिए जब भी आप गोभी घिसें तो एकदम अच्छे से उसका पानी निकाल लें। तो इस तरीके से अगर आप बनाएंगे तो आपका Paratha जो है वो कभी नहीं फटेगा। ये देखिए, अब इतना ही हम मोटा रखेंगे Paratha. तो मैंने एक बेल लिया, इधर तवा हमारा गर्म हो चुका है। अब हम एक पराठे को इसमें डाल देंगे और इधर इधर दूसरा Paratha हम फटाफट बेल के फिर से तैयार कर लेंगे। जब एक तरफ सिक जाएगा तो उसे हम पलट देंगे। इधर मैं दूसरा Paratha फटाफट बना लेती हूँ फ्रेंड्स। ये देखिए, इसमें भी हम इसी तरह से कटोरी जैसे बना के और गोभी जो हम घिस के रखे हैं उसे हमें डाल देना है। अब इसे हम पलट देंगे। एक साइड अच्छे से सीख गया है। गैस को मीडियम रखेंगे। मीडियम से थोड़ा आप कम भी रख सकते हैं, जैसे तवा कोई पतला होता है कोई मोटा होता है, तो उस हिसाब से आप गैस को एडजस्ट कर लीजिएगा। अब ऊपर तरफ हम तेल लगा देंगे, तो आपको तेल या घी जिसमें बनाना है आप उसमें बना लीजिएगा। मैं यहाँ तेल में बना रही हूँ। एक साइड तेल ऊपर में लगा देंगे, फिर दूसरे साइड हम पलट देंगे और दूसरे साइड भी हम तेल लगा लेंगे और इसे हम अच्छे से सेंक लेंगे। तो अच्छे से इसलिए हमें सेकना है क्योंकि गोभी जो हमने अंदर भरा है वो भी अच्छे से पक जाए। तो ये देखिए, एकदम इतना कलर आते तक आप पराठे को सेकिए। देखिए Paratha एकदम अच्छे से फूल रहा है। तो इससे क्या होगा कि गोभी अंदर जो है वो भी अच्छे से पक जाएगा। इसमें ना आपको गोभी को उबालने की ज़रूरत है ना भूनने की ज़रूरत है। ये Paratha फटाफट बनकर तैयार हो जाता है। और इस गर्मा गर्म पराठे को आप किसी भी सब्जी के साथ में खाएं, विशेषकर आलू की सब्जी के साथ ये ज़्यादा अच्छी लगती है। दही के साथ खाएं, अचार के साथ खाएं। और ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने सारे पराठे बना लिए हैं। अब मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ। तो इसके साथ मैंने टमाटर की चटनी बनाई हुई है। ये चटनी के साथ भी बहुत अच्छी लगती है। इसे मैं इस तरह से तोड़ के दिखा रही हूँ। अंदर फिलिंग एकदम अच्छे से, ये देखिए एकदम अच्छे से हो गई है। तो I hope आपको ज़रूर पसंद आएगी फ्रेंड्स। और एकदम ये मुलायम है, ये देखिए। और अगर आज की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ एक नए वीडियो में।